सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। समास के भेदों पर चर्चा इस व्याख्यान का प्रमुख विषय है। इससे पूर्व अव्ययीभाव समास पर चर्चा की जा चुकी है। उसमें कुछ शेष सूत्र थे जिन पर चर्चा करने के बाद आज मैं आपके सामने द्वंद्व समास पर पाणिनि अष्टाध्यायी के सूत्रों के आधार पर चर्चा करूंगी। अव्ययीभाव समास में प्रत्ययों का प्रयोग किस प्रकार से होता है, कौन-कौन से समासांत प्रत्यय अव्ययीभाव समास में प्रयुक्त होते हैं, उसी संदर्भ में मैं आपके सामने टच प्रत्यय और कहाँ होता है, इससे पूर्व टच प्रत्यय से संबंधित सूत्रों पर मैं चर्चा कर चुकी हूँ। टच प्रत्यय और कहाँ होता है उससे संबंधित सूत्र है झया, और झया सूत्र का अर्थ है झयंताद अव्ययीभावा टच वा स्यात्, अर्थात जो भी अव्ययीभाव समास झय प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले किसी भी वर्ण में समाप्त होता है तो उसको विकल्प से समास के अंत में टच प्रत्यय कर दिया जाता है। तो विकल्प, जैसा कि हम जानते हैं कि विकल्प करने पर दो रूप निष्पन्न होते हैं, एक प्रत्यय करने पर और एक प्रत्यय बिना किए। तो आपके सामने उपसमिधम और उपसमित ये दो रूप हैं। उपसमिधम टच प्रत्यय करने के उपरांत बनता है और उपसमित टच प्रत्यय ना करने पर बनता है। उपसमिधम क्या यदि हम विग्रह करेंगे तो समिधा समीपम, समीप अर्थ में उप का समित सु के साथ समास हुआ है और समास करने के बाद पुनः प्रातिपदिक संज्ञा, विभक्ति लोप इत्यादि और पुनः प्रातिपदिक संज्ञा इत्यादि कार्य करने के बाद हमारे पास उप समिध ये स्थिति बनती है। अब ये उपसमिध अव्ययीभाव समास है और अव्ययीभाव समास होने के कारण प्रस्तुत सूत्र द्वारा, झया सूत्र द्वारा यहाँ पर समास के अंत में टच प्रत्यय किया जाएगा। यहाँ पर एक प्रश्न भी हो सकता है कि उपसमिध में पहले सु आदि की उत्पत्ति क्यों नहीं की जाती है, टच प्रत्यय पहले क्यों की, क्यों किया जाता है? तो इसका उत्तर इसके संबंध में मैंने पहले भी आपसे कुछ चर्चा की थी, अभी मैं पुनः बताना चाहूंगी कि समासांत प्रत्यय के साथ ही अव्ययीभाव समास होता है। इसलिए समासांत प्रत्यय करने पर अव्ययीभाव समास संज्ञा होती है और फिर उसके बाद सु आदि की उत्पत्ति होती है, तभी प्रातिपदिक संज्ञा होगी। तो इसलिए पहले हम प्रत्यय करेंगे समासांत, उसके बाद सु आदि की उत्पत्ति करेंगे। ये विशेष रूप से ध्यान देने योग्य है। तो उपसमिध से टच प्रत्यय करने पर और फिर टच प्रत्यय का अशेष रहता है तो उपसमिध ये पूरा अकारांत रूप बन जाएगा। और जब अकारांत रूप बन जाता है तो फिर सु की उत्पत्ति, उसके सु के स्थान पर अम और अमी पूर्व से पूर्व रूप होकर उपसमिधम ये रूप बनता है। इस प्रकार के रूप हम पूर्व में भी बना चुके हैं, इसी उसी आ, प्रकार से ये भी उपसमिधम बनेगा। बस यहाँ पर टच प्रत्यय करके इसको अकारांत बना दिया जाता है। टच प्रत्यय ना करने पर उपसमिध और सु की उत्पत्ति होगी और सु की हलम्याभ्यो दीर्घात सुतिस्य पृक्तम हल सूत्र द्वारा सु का लोप होगा, या अव्यय अव्ययी भाव समास है तो अव्यय संज्ञा होने के कारण यहाँ पे अव्ययाद आप सुप से सु का लोप हो जाएगा। और सुपर लोप जब करते हैं तो फिर धकार के स्थान पर जलाम जशवंते सूत्र द्वारा तकार तकार हो जाएगा और फिर हमारे यहाँ पे उपसमित रूप बनेगा। इसमें झलाम जशवंते की आवश्यकता नहीं होगी। यहाँ पर हम जो है चर, जो है वावसाने सूत्र द्वारा यहाँ पर चर प्रत्याहार का वर्ण करेंगे और चर प्रत्याहार के अंतर्गत तकार आता है। इसी प्रकार से देखिए अगला और सूत्र है और वो है गिरेश्च सेनकस्य। ये भी टच प्रत्यय करता है अव्ययी भाव समास में और इसका अर्थ है गिर गिरेश्च गिरि अंताद गिर्यंताद अव्ययी भावात टच वा स्यात्। अर्थात जो अव्ययी भाव समास गिरी में समाप्त हो रहा है, अर्थात जिसका अंतिम जो शब्द है, पद है, वो गिरी है, तो उससे समास के अंत में विकल्प से टच प्रत्यय किया जाएगा। अब यहाँ पे विकल्प ग्रहण, यहाँ पे सेनकस्य शब्द का प्रयोग किया गया है, ये पूजा अर्थ है, सम्मान के लिए किया गया है। इस इसी कारण से हम यहाँ पर विकल्प समझते हैं कि यहाँ पे विकल्प से टच प्रत्यय होता है। तो सेनक के अनुसार तो इसका मतलब है कि होता भी है और नहीं भी होता, इनके अनुसार होता है और अन्यों के अनुसार टच प्रत्यय नहीं होता। तो यहाँ पर भी टच प्रत्यय जब हम करते हैं तो उपगिरम बनता है, गिरे है समीपम, तो उप और गिरी का समास होता है। और समास होने के बाद जो है यहाँ पे अम हो जाए, उसके बाद टच प्रत्यय होता है। और जब हम टच प्रत्यय करते हैं तो गिरी के इकार का यस्येति च से लोप करना है, क्योंकि टच प्रत्यय तद्धित प्रत्यय है और अ में समाप्त हो रहा है। टच का ट लुप्त हो जाता है और रहता है, इसलिए इकार का लोप करके उपगिर ये हलंत होता है और उसमें टच प्रत्यय का आ जब हम जोड़ देते हैं तो उपगिर ये एक पूरा शब्द बन जाता है अकारांत, और फिर पुनः सु आदि की उत्पत्ति उसके स्थान पर अम करके उपगिरम रूप बनता है। आ, यदि हम टच प्रत्यय नहीं करते तो उपगिरी ही रूप रहता है, तो उपगिरी सु का अव्ययादाप सुपह से लोप होकर बनता है। जिस प्रकार से अधिहरि बनता है, वहां पे अधि के साथ है सप, सप्तमी के अर्थ में, विभक्ति के अर्थ में, और यहाँ पर समीप के अर्थ में उप के साथ गिरी का समास है। तो इस प्रकार से अव्ययीभाव समास प्रकरण समाप्त होता है। अब मैं आपके सामने द्वंद्व समास पर चर्चा करूंगी। आचार्य पाणिनि द्वारा द्वंद्व समास से संबंधित सूत्र दिए गए हैं, तो उन सूत्रों को यदि हम विभाजित करें तो हम ये जान पाते हैं कि द्वंद्व समास में हम किस प्रकार से सूत्रों को विभक्त कर सकते हैं और उससे हम द्वंद्व समास की सिद्धि कर सकते हैं। तो सबसे आवश्यक द्वंद्व समास में समास विधायक सूत्र, अर्थात समास करने वाला सूत्र या करने वाले सूत्र कौन से हैं। दूसरा होता है पूर्व प्रयोग संबंधी सूत्र। ये कार्य समास के अंतर्गत होते हैं, प्रमुख कार्य, तो उसमें फिर समास क्योंकि दो या दो से अधिक पदों में होता है, इसलिए फिर ये एक समस्या ये होती है, एक प्रश्न होता है कि किसका पूर्व प्रयोग किया जाए। तो हम अन्य समासों में कर चुके हैं, द्वंद्व समास में भी पूर्व प्रयोग संबंधी कौन से सूत्र हैं, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। और उसके बाद है लिंग वचन निर्धारण संबंधी सूत्र। अब जब समास करते हैं तो उसमें जो पद होते हैं उसमें एक ही लिंग या एक ही वचन के पद नहीं होते हैं, भिन्न भिन्न लिंग और वचनों में आ, उनका प्रयोग होता है। तो इसलिए प्रश्न ये उठता है कि फिर लिंग निर्धारण किस प्रकार से किया जाए। अगर स्त्रीलिंग पुल्लिंग दोनों शब्द उसमें हैं, उनमें समास है, तो फिर लिंग का निर्धारण कैसे हो, इससे संबंधित सूत्रों पर हमें चर्चा करनी है। और वचन भी, अब एक वचन का एक पद है और दूसरा बहुवचन का है, तो वचन का निर्धारण जो है समास करने के बाद समस्त पद से वचन कौन सा प्रयोग किया जाएगा, इससे संबंधित सूत्रों पर भी हमें चर्चा करनी है। उसके बाद हम वचन निर्धारण संबंधी वैकल्पिक सूत्र भी हैं। हम जानते हैं कि पाणि आचार्य पाणिनि पहले एक सामान्य सूत्र देते हैं और उसके बाद या पूर्व ऐसे सूत्र देते हैं जहां पर वो कार्य होता भी है और नहीं भी होता, तो उसे हम कहते हैं वैकल्पिक सूत्र। तो वचन निर्धारण से संबंधित जो वैकल्पिक सूत्र द्वंद्व समास के संदर्भ में आचार्य पाणिनि ने दिए हैं, उन पर भी हम चर्चा करेंगे। और जो पांचवा है जिस पर हम चर्चा करेंगे, समासांत प्रत्यय संबंधी सूत्र। जिस प्रकार से हमने अव्ययीभाव समास में समास के अंत में प्रत्यय लगाकर सिद्धियां जिस प्रकार से होती हैं उनसे संबंधित सूत्रों पर चर्चा की थी, उसी प्रकार से यहाँ पर द्वंद्व समास में भी समास के अंत में कुछ प्रत्ययों का प्रयोग होता है और उससे संबंधित सूत्रों पर चर्चा हम करेंगे। तो देखिए, इनमें जो विभाजित किया है मैंने, वो पाणिनि अष्टाध्यायी के सूत्रों को एकत्र इकट्ठा करके, अर्थात समास करने वाले सूत्रों को एकत्र कर लिया, पूर्व प्रयोग के सूत्र सभी मैंने एकत्र कर लिए द्वंद्व समास से संबंधित, लिंग वचन निर्धारण संबंधी और वचन निर्धारण से वैकल्पिक सूत्र और समासांत प्रत्यय। इससे ये सुविधा हो जाती है कि हम जो है समास समस्त पद बनाएं किस प्रकार से, क्योंकि विग्रह वाक्य को समस्त पद में बदलना हो या समस्त पद बनाना हो या हमें भाषा में प्रयुक्त समस्त पदों के अर्थ को जानना हो, क्योंकि विग्रह समास का अर्थ होता है। तो जब तक हमें अर्थ करना नहीं आएगा तो हम आ, किसी भी भाषा को समझ में नहीं, भाषा समझ नहीं सकते हैं। तो इसलिए ये अत्यंत आवश्यक है ये पांचों बिंदु। तो इनके अनुसार हम आगे द्वंद्व समास की चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला जो है बिंदु, समास विधायक सूत्र। तो क्योंकि हम द्वंद्व समास पर चर्चा कर रहे हैं, तो द्वंद्व समास जैसा कि नाम से है द्वंद्व, द्वंद्व में युगल, दो, जोड़ा। तो यहाँ पर जो है ये समास द्वंद्वों में होता है आ, और इसका जो लक्षण है या कहाँ ये समास होता है, इसके लिए एक सूत्र ही है जो कि चार थे द्वंद्व। यही सूत्र है जो हमें बताता है कि द्वंद्व समास कहाँ होता है, कब होता है और उसके क्या विशेषता है। एकमात्र ये समास विधायक सूत्र है द्वंद्व का। तो वो है चार थे, चार थे मीन्स च अर्थे द्वंद्व। तो सूत्र का साधारण अर्थ जाने तो यह है कि द्वंद्व समास च के अर्थ में होता है। जहां पर भी च हिंदी में अर्थ होता है और, तो जहां पर भी और है, च है, तो वहां पर उस अर्थ में जो पद हैं, पद हैं जिनके मध्य च है, उनमें द्वंद्व समास होता है। तो हम जानते हैं कि जब समास करते हैं तो फिर विभक्तियां भी और जो च आदि शब्दों के द्वारा हम उस समास को अभिव्यक्त करते हैं वो सब समाप्त हो जाती हैं।
तो मैं इस सूत्र का अर्थ वृत्तिकार ने जो दिया उसके अनुसार आपके सामने इसको स्पष्ट करूंगी। इस सूत्र का अर्थ है अनेकम प्रथमांतम चार्थे वर्तमानम। अब चार के च के अर्थ में कौन, तो उसके लिए अनेकम प्रथमांतम, ये बहुव्रीहि समास में आ, भी हमने प्रथमांतों का समास किया था, तो यहाँ पर भी प्रथमांतों के मध्य समास है, द्वंद्व समास भी, लेकिन ये समास अन्य पद के अर्थ में नहीं है। अन्य पद के अर्थ में होता है तो फिर वो बहुव्रीहि है, परंतु ये द्वंद्व समास किस अर्थ में है, तो अनेकम प्रथमांतम, अनेकम में जो एक नहीं है, एक से अधिक, प्रथमांतम इस प्रथमा विभक्ति में समाप्त होने वाले, तो प्रथमांतम च अर्थे वर्तमानम, और वो प्रथमांत जो कि च के अर्थ में विद्यमान है, उनका विकल्प से समास होता है और वो द्वंद्व समास कहलाता है। तो देखिए, च के अर्थ में जो वर्तमान अनेक प्रथमांत हैं उनका हम समास करते हैं और वह समास द्वंद्व समास कहलाता है। अब ये आवश्यक हो जाता है कि च का अर्थ, च का अर्थ क्या, हमने च मतलब और समझा, लेकिन भाषा में च अनेक अर्थों में प्रयुक्त होता है, इसलिए ये प्रश्न होता है कि क्या च के सभी अर्थों में द्वंद्व समास संभव हो सकता है। तो उसके लिए सर्वप्रथम ये जानना आवश्यक है कि भाषा में च और का प्रयोग किन किन परिस्थितियों में होता है। तो उसके लिए देखिए वृत्तिकार ने कहा समुच्चयान्वाचयेतरेतर योग समाहाराः चार्थाः। तो देखिए च के चार अर्थ होते हैं, चार ही अर्थों में हम च का प्रयोग करते हैं। एक है समुच्चय, दूसरा अन्वाचय, तीसरा इतरेतर योग और चौथा समाहार। ये च के अर्थ हैं। किसी भी वाक्य में जब दो शब्दों को, दो पदों को जोड़ते हैं परस्पर, उनको संबंधित करते हैं तो च के माध्यम से करते हैं, लेकिन इन्हीं अर्थों में, इन चार अर्थों में ही करते हैं। तो देखिए अब हम इनको स्पष्ट करेंगे कि कहाँ च का अर्थ समुच्चय अर्थ में है, कहाँ अन्वाच्य में है, कहाँ इतरेतर योग के लिए च का प्रयोग किया और कहाँ समाहार अर्थ में च का प्रयोग होगा। तो मैं आपको इनको उदाहरण सहित स्पष्ट करना चाहूंगी। तो समुच्चय, च का अर्थ समुच्चय है, उसके लिए देखिए हम उसकी पहचान कैसे करेंगे कि यहाँ पर जो है इन पदों के बीच जो च है वो समुच्चय अर्थ में है। तो कहा परस्पर निरपेक्षस्यानेकस्यैकस्मिन् अन्वयः समुच्चयः।
तो देखिए, समुच्चय का अर्थ है कि जो परस्पर निरपेक्ष, अर्थात जो दो पद या दो से अधिक पद परस्पर निरपेक्ष हों, निरपेक्ष मीन्स एक दूसरे की अपेक्षा न करते हों, ऐसे अनेक पद, पदों का एकस्मिन अन्वयः, एक में ही जब अन्वय किया जाता है च के द्वारा, तो वो च समुच्चय अर्थ में प्रयुक्त होता है। तो देखिए, इसको उदाहरण के द्वारा मैं आपको स्पष्ट करूंगी। इसका उदाहरण है जैसे तत्रेश्वरम गुरुम च भजस्व इति समुच्चये। तो समुच्चय अर्थ में च का प्रयोग है यहाँ पे। तत्र तो ये उदाहरण, मतलब उदाहरण को आरंभ करने के लिए वास्तव में वाक्य है ईश्वरम गुरुम च भजस्व, अर्थात ईश्वर और गुरु का भजन करो, उनकी सेवा करो। तो यहाँ पे देखिए ईश्वर और गुरु को च के द्वारा परस्पर संबंधित किया गया है। तो यहाँ पर ईश्वर और गुरु का भजस्व के साथ योग हुआ है, अन्वय हुआ है। एकस्मिन अन्वया मीन्स भजस्व, भजन करना, किसके, किसका? ईश्वर का भी और गुरु का भी। तो ईश्वर और गुरु दोनों को च के द्वारा भजस्व के साथ जोड़ा गया है। और यहाँ पर देखिए ईश्वर निरपेक्ष है, गुरु निरपेक्ष है, अर्थात ईश्वर को गुरु की अपेक्षा नहीं है, गुरु की ईश्वर को अपेक्षा नहीं है भजन करने के लिए। भजन करना है स्वतंत्र रूप से ईश्वर का भजन करो और गुरु का भी भजन करो। तो मतलब यहाँ पर ईश्वर और गुरु दोनों ही निरपेक्ष हैं भजन क्रिया में, स्वतंत्र रूप से दोनों का भजन करना है, परंतु च के द्वारा इन दोनों स्वतंत्रों को भजस्व के साथ अन्वय किया गया है। तो यहाँ पर च किस अर्थ में है? समुच्चय अर्थ में। दूसरा च का अर्थ है अन्वाचय। तो अन्वाचय के लिए अन्यतरस्य अनुषंगिकत्वे अन्वाचय, अर्थात अन्यतरस्य अनुषंगिकत्वे, अर्थात जहां दो को जोड़ा, च के साथ दो को जब संबंध स्थापित करते हैं तो उनमें से एक पद गौण और एक मुख्य होता है, तो वहां पर अन्वाच्य, च का अर्थ अन्वाच्य होता है। अर्थात च के द्वारा हम दो ऐसे पदों को क्रिया के साथ अन्वित करते हैं जि, जिनमें एक मुख्य रूप से अन्वित होता है, दूसरा जो है गौण होता है। तो इसके लिए देखिए मैं उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूं और वो उदाहरण है भिक्षामट गामचानय।
ये देखिए, ये वाक्य, ये भी च है इसमें, देखिए सब में च का प्रयोग आप देख रहे हैं। तो भिक्षाम अट एक वाक्य है कि भिक्षा लेकर आओ, भिक्षा लो, और गाम च आने, और गाय को लाओ। तो यहाँ पे देखिए भिक्षा और गाय, इन दोनों को च के साथ, च के द्वारा जोड़ा गया है कि भिक्षा भी ले आओ, गाय भी ले आओ। अब यहाँ पर प्रमुख क्या है, ध्यान देखिए, यहाँ ध्यान देने योग्य है कि भिक्षा लाना ये मुख्य है, और अगर आप भिक्षा ला रहे हो तो आते हुए आप गाय भी ले आना। च बाद में, च गाय के साथ संबंधी, संबंध कर रहा है भिक्षा को, तो यहाँ पर भिक्षा लाना जो है ये मुख्य है और गाय लाना जो है ये गौण है। तो ये च के द्वारा मुख्य और गौण इन दोनों को जोड़ा गया है। तो यहाँ पर इसको हम कहते हैं अनवाच्य। अनवाच्य में एक पहले मुख्य और अनुवाच्य जिसको बाद में कहा जाए, तो ये यहाँ पर अनवाच्य अर्थ में च का प्रयोग है। अब यहाँ पे बताया है कि समास न च न समासो असामर्थ्यात्। अब हम जाते हैं पीछे, समास किन पदों में होता है, तो सूत्र था समर्थ पद विधि। पाणिनि ने सूत्र दिया कि जो भी पद संबंधी विधि है वो उन पदों में ही हो सकती है जिनमें परस्पर सामर्थ्य हो, और सामर्थ्य में व्यपेक्षा और एकार्थी भाव दो प्रमुख निमित्त हैं उसके सामर्थ्य के। तो यदि पदों में परस्पर व्यपेक्षा नहीं होगी, आकांक्षा नहीं होगी, एक दूसरे की अपेक्षा नहीं होगी, तो उनमें समास नहीं हो सकता। इसीलिए जैसे समुच्चय में दोनों ही निरपेक्ष हैं, दोनों ही स्वतंत्र हैं, दोनों को एक दूसरे की अपेक्षा नहीं है, तो यहाँ पर सामर्थ्य ही नहीं है, इसलिए समास नहीं हो सकता। दूसरा है कि दूसरे में एक मुख्य और एक गौण है, यहाँ पर भी मुख्य और गौण ना होकर दोनों ही समान रूप से अन्वित होंगे एक ही क्रिया के साथ। देखिए यहाँ पे ईश्वर का जो अन्वय है वो भजस्व जो है दूसरे वाक्य में जो अन्वाच्य की बात करें तो भिक्षा का संबंध है अट क्रिया के द्वारा और गाय का संबंध है, गाम का संबंध है आने क्रिया के द्वारा। तो यहाँ पे एकार्थी भाव ही नहीं है, एक ही क्रिया के साथ अन्वय नहीं है, इसलिए इन दोनों में सामर्थ्य नहीं है। तो च के ये जो दो अर्थ हैं, समुच्चय और अन्वाच्य, इनमें सामर्थ्य न होने के कारण समर्था पद विधि सूत्र के अनुसार सामर्थ्य ना हो तो समास नहीं हो सकता। तो यहाँ पर इन दोनों में च के ये दो अर्थ यदि हैं तो हम समास कभी नहीं करेंगे।
अब हमारे पास दो अर्थ बचते हैं, इतरेतर योग और समूह समाहार। तो यहाँ पे इतरेतर योग की बात करें तो कहा मिलिता नाम अन्वये इतरेतर योग। ये च का एक इतरेतर योग अर्थ में प्रयोग बताते हुए कहा कि जब मिलिता नाम अर्थात दो पद, दो या दो से अधिक पदों को एक साथ अन्वित किया जाए, क्रिया के साथ अन्वय उनका किया जाए, तो वो इतरेतर योग है। अर्थात तीनों यद्यपि वो पद भिन्न भिन्न हैं, परंतु तीनों को मिलाकर एक साथ एक क्रिया में जब अन्वय हो जाता है तो वहां इतरेतर योग च का अर्थ होता है। और इसी मिलिता नाम, जब मिलित में सब समस्त जो पद हैं उनके समूह को जब अन्वित किया जाता है एक क्रिया में, तो वहां पे समाहार अर्थ होता है च का। मैं उदाहरण से आपको स्पष्ट करूंगी। उदाहरण है धव खदिरौ। अगर इसको मैं वाक्य में प्रयुक्त करूं तो धव खदिरौ छिंदी। धव और खदिर ये धान है, और कहा कि छिंदी मीन्स काटो। अब धव को काटो, खदिर को काटो। यहाँ पे धव और खदिर दोनों को इकट्ठा एक साथ हम अन्वय हमने किया। धव और खदिर, देखिए दोनों में से एक को काटने से छिंदी क्रिया नहीं संपन्न होगी। धव भी और खदिर भी दोनों मिलकर जब काटे जाएंगे तो ही छिंद क्रिया के साथ उसका अन्वय हो पाएगा। तो मिलिता नाम जहां पर आ, मिलकर दोनों क्रिया के साथ अन्वित होते हैं तो वहां पर इतरेतर योग होता है च का संबंध। तो धव खदिरो धवश्च खदिरश्च, तो धव और खदिर दोनों का छिंदी क्रिया से एक साथ जो है अन्वय हो रहा है। और दोनों में से एक भी नहीं अगर छेदन नहीं होता तो ये क्रिया संपन्न नहीं होगी। तो यहाँ इसमें ये मैंने बताया आपको इतरेतर योग। और इसी में मैंने कहा कि यदि इनके समूह का एक क्रिया में एक साथ अन्वय होता है तो वहां पर समाहार होता है च का अर्थ। जैसे संज्ञा परिभाषम, तो संज्ञाश्च परिभाषाश्च, संज्ञाएं और परिभाषाएं, ये समूह है, संज्ञाओं का समूह और परिभाषाओं का समूह। तो इनको संज्ञाश्च, संज्ञाएं और परिभाषाएं, तो जब इनको हम मिलाते हैं साथ में, इनको एक ही क्रिया में यदि हम अन्वित करते हैं तो फिर संज्ञा परिभाषम पठ इस प्रकार से जब हम कहते हैं तो यहाँ पे समूह है, एक संज्ञा नहीं, संज्ञाओं के समूह को और परिभाषाओं के समूह को, दोनों को ही। यदि मैं केवल संज्ञा पढ़ लेती हूँ तो संज्ञा पठ मेरा कार्य पूरा नहीं होता, और परिभाषाएं जब तक नहीं करती हूँ साथ में तो मेरा पठ क्रिया नहीं हो सकती। इसलिए संज्ञा और परिभाषा दोनों सापेक्ष हैं और समूह है इनका, संघ है, इसलिए यहाँ पे च समाहार अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। और इसलिए कहा कि आ, समाहार अर्थ में, तो समाहार अर्थ में और अन्वाच्य अर्थ में ही द्वंद्व समास होता है यदि च का प्रयोग किया जाए तो। अब आ, मैं आपके सामने आचार्य भर्तृहरि ने द्वंद्व समास के संबंध में क्या कहा उस पर चाहूंगी कि कुछ चर्चा की जाए, क्योंकि आचार्य भर्तृहरि ने अपने वाक्य पदीय ग्रंथ में वाक्य से संबंधित दार्शनिक चर्चा की है। हम जानते हैं कि व्याकरण को दर्शन के रूप में प्रतिपादित करने का श्रेय जो है सैद्धांतिक रूप से जो उन्होंने किया व्यवस्थित रूप से, वो आचार्य भर्तृहरि को ही जाता है। और उन्होंने अपने वाक्य पदीय में शब्द ब्रह्म सिद्धांत को प्रतिपादित करते हुए अखंड वाक्य स्फोट की चर्चा की है। उनका मानना है कि वाक्य में पदों का अपना कोई अर्थ नहीं होता, वाक्य अखंड रूप में ही होता है। हम वाक्य में पदों को खंडित करके वाक्य नहीं बन जान सकते, उनको हम अलग नहीं कर सकते, क्योंकि वाक्य में भिन्न अलग अलग पदों का अपना कोई अर्थ नहीं होता, उनका कोई अस्तित्व ही नहीं है वाक्य में। ये आचार्य भर्तृहरि का कहना है। और उनका कहना है कि वाक्य में पदों का अपोधार बुद्धि से हम उनका जो है विवेचन करते हैं, वास्तव में वाक्य अखंड है, उसके हम पदों के रूप में टुकड़े नहीं कर सकते हैं। ये भर्तृहरि का अखंड वाक्य सिद्धांत है। अब इसी संदर्भ में यदि मैं कहूं तो आचार्य भर्तृहरि ने मीमांसकों का जो मत है, मीमांसकों को पदवादी कहा है। पदवादी मीन्स जो ये मानते हैं कि वाक्य पदों के अतिरिक्त कुछ नहीं है, पदों का अपना पदों से ही मिलकर वाक्य बनता है। जबकि मैंने बताया आचार्य भर्तृहरि का मत है कि वाक्य जो है पदों से अतिरिक्त है, इसमें अलग अलग पद का कोई महत्व या अस्तित्व नहीं है।
तो इस संदर्भ में आचार्य भर्तृहरि ने आ, कुछ शंकाएं जो मीमांसकों ने उठाई हैं उनका भी विस्तृत वर्णन किया अपने द्वितीय कांड में, वाक्य कांड में, जिसमें मीमांसकों के 24 न्याय उन्होंने विस्तार से बताए और बता, उन्होंने स्पष्ट कहा, पूर्व पक्ष के रूप में उन्होंने बताया कि यदि मीमांसकों के अनुसार यदि पद पदार्थ की सत्ता वाक्य में नहीं है तो फिर ये जो सिद्धांत हैं, जो न्याय हैं, जैसे प्रसंग न्याय है, आवृत्ति न्याय है, तंत्र न्याय है, जिनके द्वारा हम अर्थ को, वाक्य के अर्थ को जानते हैं और एक से अधिक कवि अर्थों को जान लेते हैं एक वाक्य में, ये एक बड़ी विस्तृत अलग से चर्चा है जिस पर कभी बात की जाएगी। परंतु मैं द्वंद्व समास के संदर्भ में आपको बताना चाहती हूँ कि आचार्य भर्तृहरि अखंड पक्ष में, अखंड वाक्य पक्ष में किस प्रकार से द्वंद्व समास को, को स्पष्ट करते हैं। तो जैसा कि मैं बता रही थी कि उन्होंने उन न्यायों को जो है विस्तार से वर्णित भी किया और उनको फिर खंडन भी किया है अपने अखंड पक्ष। तो इसी संदर्भ में द्वंद्व समास को लेकर भी आचार्य भर्तृहरि ने स्वयं ही शंका उठाई है और उस शंका को अखंड वाक्य पक्ष में किस प्रकार से समाधान होगा, तो इनकी शंका और इनके समाधान को समझते हुए भी हम द्वंद्व समास आचार्य भर्तृहरि ने किस प्रकार से स्पष्ट किया, इस पर भी हम चर्चा करेंगे।